Hey everyone, कैसे हैं आप सब। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को B B M K U university में आप सभी बच्चों का कल पाँच अगस्त है और पाँच अगस्त से बेसिकली आप सभी बच्चों को फॉर्म फिलअप का नोटिफिकेशन दे दिया गया है। तो फॉर्म फिलअप में आप सभी बच्चों को जो बेसिकली सब्जेक्ट भरना है तो उन सब्जेक्ट में इस बार आपको गलती नहीं करना है, क्योंकि आप सभी बच्चों को सेमेस्टर थर्ड में मालूम होगा कि जब आपका एम डी सी पेपर का सिलेक्शन करवाया गया था तो एम डी सी पेपर में बच्चों के डाउट थे, बच्चों ने अपने मन से भी किए, उन्होंने इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं किया। देखिए जो हमने शेयर जो बेसिकली जो बच्चे हमारे बातों को फॉलो करते हैं भाई उनका कोई भी गलत नहीं होता सब्जेक्ट सिलेक्शन, ठीक है। तो बहुत से बच्चों ने भाई अपना दिमाग लगाया, भाई सुनिएगा नहीं तो ऑब्वियसली बात है कुछ गलती करिएगा, जिस वजह से बच्चों का एम डी सी पेपर छूट गया। M D C paper last time में बोला गया था कॉलेज में एप्लीकेशन लिखो वो करो, फिर उनका पेपर हुआ, नो डाउट बोलो नहीं पेपर हुआ, लेकिन उनका रिजल्ट अभी तक कुछ छात्र छात्राओं पेंडिंग नहीं है। तो अगर आप ऐसी गलती नहीं करना चाहिएगा कि आपसे बच्चों का सेमेस्टर फोर में जो पेपर सिलेक्शन होगा वो क्या आपको फॉर्म फिलअप में क्या क्या मिलेगा, तो पूरा वीडियो लास्ट तक सुनिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर अगर न्यू आए तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि इसी प्रकार पल पल की हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा सभी का लिंक अवेलेबल है, जहां भी फॉलो करना चाहें फॉलो कर सकते हैं। इसी और किसी प्रकार का अपडेट आएगा तो आपको जल्द से जल्द शेयर कर दिया जाएगा। देखिए आप सभी बच्चों को हमने पी डी एफ जो आया था उसमें आपको बताया था कि आपके इस बार जो होने वाले हैं वो तीन मेजर पेपर होने वाले हैं, ठीक है। आपने सेमेस्टर वन में एक मेजर पेपर पढ़ा था, सेमेस्टर टू में भी एक पढ़ा था, सेमेस्टर थर्ड में आपने तीन दो मेजर पेपर पढ़ा था, सेमेस्टर फोर में आपका बेसिकली तीन मेजर पेपर, ठीक है। तो तीन आपका एम जी पेपर है, एक आपका माइनर पेपर है, ठीक है। ये चलिए आपका मेजर है, एक माइनर पढ़ना है, एक ए ई सी पढ़ना है और एक आपको वी एस सी पढ़ना है, ठीक है। ये दो वी एस सी तो क्लियर रखिएगा, ये ई वी एस पढ़ना है, ठीक है। ये जो पेपर पढ़ना है इसमें याद रखिएगा हर बच्चे को क्या पढ़ना है, इन्वायरमेंट स्टडी पढ़ना है। ये जो होने वाला है ये ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव कितना होगा तो पचास एम सी क्यू होने वाला है जो कि आपके पेपर पूछा जाएगा। और इसमें भी शायद मैं सही हूँ तो सात या आठ क्लासेस हमने देखे अपने चैनल पर अपलोडेड की हुई। लास्ट की क्लास हमने शायद तीस क्वेश्चन में डिस्कस किया था, वो वीडियो भी अपलोडेड जाकर देख लीजिएगा ताकि आपसे बच्चों का एम सी क्यू प्रैक्टिस हो सके, ठीक है। प्लस आपसे बच्चों का ए ई सी सुनिएगा, आप ए ई सी या तो हिंदी रखिएगा या तो क्या रखिएगा इंग्लिश रखिएगा। अब यहाँ भी एक जरूरी बात सुनिए, देखिए ए ई सी क्या बोला गया यूनिवर्सिटी द्वारा, आपने सेमेस्टर थर्ड में जो भी ए ई सी पेपर रखा था, चाहे आपने हिंदी रखा था चाहे आपने इंग्लिश रखा था, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपका सेमेस्टर थर्ड में जो ए ई सी हिंदी था, सेमेस्टर फोर में भी आपका ए ई सी हिंदी रहेगा। अगर आपने सेमेस्टर थर्ड में ए ई सी इंग्लिश रखा था तो सेमेस्टर फोर में ए ई सी इंग्लिश ही रखिएगा। याद रखिएगा ए ई सी पेपर चेंज इस बार नहीं होने वाला, जैसा कि सेमेस्टर वन में होता था इस बार नहीं होना, क्योंकि इस बार का सिलेबस जो है सेमेस्टर थर्ड का सिलेबस, सेमेस्टर फोर का सिलेबस, वो ए ई सी का हिंदी का भी अलग है, इंग्लिश का भी अलग है। तो ये वाला याद रखिएगा, आपने सेमेस्टर थर्ड में हिंदी रखा था तो फिर भी कोई बच्चे गलती से देखिएगा, मैं बता ही देता हूँ मोस्टली बच्चे सुनेंगे नहीं, अब भाई वो सोचेंगे हिंदी है तो इंग्लिश रखेंगे, इंग्लिश है तो हिंदी रखेंगे, फिर यूनिवर्सिटी और लास्ट में नोटिफिकेशन देगा तो फिर आपको भाई यूनिवर्सिटी लौटना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है।
तो इसीलिए हिंदी था तो हिंदी रखाएगा, इंग्लिश था तो इंग्लिश से रखाइए, ये बात ध्यान रखिएगा। और इंग्लिश का भी देखिए हमारे चैनल पर आप सभी बच्चों के लिए इंग्लिश के आठ या नौ क्लासेस कंप्लीटेड है, आधा सिलेबस कंप्लीट कर दिया गया है। एसी हिंदी का दो क्लास कंप्लीट है जिसमें थर्टी परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो गया, पांच टोटल हिंदी का वीडियो है एसी हिंदी का, जिसमें पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग पूरे वीडियो को देख लीजिएगा। बाकी आपको कुछ भी भाई कहीं से कोई पीडीएफ खरीदना नहीं है, कुछ भी करना पड़ेगा, कोई क्लासेस नहीं करना है, बस आप सुन लीजिएगा तो आप लोग इजी हो जाएगा, ठीक है। ये दो पेपर जो होने वाले हैं, ये पेपर याद रखिएगा, जो बच्चे साइंस बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं तो उनका तो एक एक जो पेपर हुआ हमारे पास, अगर मुझे सही हो तो ये पेपर सर प्रैक्टिकल हो सकता है, ठीक है, देख लीजिएगा। जो साइंस बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं बस उन्हीं का प्रैक्टिकल होगा, बाकी किन्हीं का प्रैक्टिकल नहीं हो, याद रखिएगा, ठीक है। तो तीन मेजर पेपर है, एक माइनर है। अब माइनर वाला ही देखिए सबसे बड़ा बात है, सुनिएगा। इस बार अगर आप माइनर पेपर रखते हैं, ठीक है, अगर आप माइनर क्या रखते हैं, जैसे यूनिवर्सिटी ने क्या बोला है देखिए सुनिएगा, सेमेस्टर वन वाला, ठीक है, किसमें रिपीट होगा, सेमेस्टर थर्टी। इसमें आपको क्या पढ़ना था, वन ए, इसमें क्या पढ़ना था आपको, वन बी पढ़ना था, ठीक है। वन का रिपीट होता थ्री में, और अगर आप वोकेशनल रखते हैं तो टू का पढ़ना है फोर में, तो ये टू ए टू बी, ये हमारे पास क्या है, वोकेशनल वाला था, ठीक है, और ये वाला चलिए नॉर्मल वाला था। अब हुआ क्या, आप सभी बच्चों का जो बाईस छब्बीस सेशन था उसमें यूनिवर्सिटी वाला सेमेस्टर वन टू आपको I S A के नाम से चलवाया, जिस वजह से बच्चों को नहीं मालूम था कि भाई वोकेशनल पढ़ना है, ठीक है, यूनिवर्सिटी को खुद ही नहीं मालूम था तो आपको क्या बताया, ठीक है। वो लोग धीरे धीरे आप नियम कायदे कानून पढ़ रहे तो उनको पता चल रहा है कि हाँ F Y G P guidelines ये कहता है कि माइनर पेपर ये होगा ये होगा। तो आप सभी बच्चों का वन का पेपर थ्री में रिपीट होना था, टू का पेपर फोर में रिपीट होना था, ठीक है। अब आप सभी बच्चों का अगर आपने वो पीडीएफ देखा होगा तो उस पीडीएफ में मेंशन किया हुआ है कि सेमेस्टर वन का थ्री में, टू का फोर में, टू ए टू बी के नाम से। और आपने ही मतलब जैसे आप सभी बच्चे, आ, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप हिस्ट्री से, देखिए टोटल हमारे पास चार डिसिप्लिन होते हैं, मैं इसे क्या करता हूँ बच्चों, मैं इसे हटा देता हूँ, ठीक है, ये हमारा कोई काम का नहीं, ठीक है, ये हमारे पास कोई काम का नहीं। हमने देखिए डिसिप्लिन को चार कैटेगरी में बांटा हुआ है, ठीक है। हमने आपको बताया हुआ था कि भाई हमारे पास एक आता है नेचुरल साइंस आता है, ठीक है, एक आता है हमारे पास ह्यूमैनिटीज आता है, एक आता है हमारे पास सोशल साइंस आता है जिसे हम एस एस टी चलिए शॉर्ट में लिख लेते हैं, एक हमारे पास कॉमर्स का आता है, ठीक है, कॉमर्स का बच्चा आता है। तो ये चार आ, जो डिसिप्लिन है उनके अंतर्गत इन्हें बांटा जाता है, ठीक है। तो आप जिस भी स्ट्रीम से डिसिप्लिन से बिलोंग करते हैं आप अपने ही डिसिप्लिन का कोई पेपर रखिएगा, चाहे आप सेमेस्टर वन से टू थ्री फोर से कोई फर्क पड़ता है, अपने ही डिसिप्लिन का कोई सब्जेक्ट रखना, ये बात याद रखिएगा। मेजर माइनर एम डी सी भाई सेम नहीं हो सकता, ये बात भी आपको मालूम होगा। हमने आपको बार बार बोला है कि भाई मेजर माइनर एम डी सी कभी भी सेम पेपर नहीं हो सकता, तो major paper minor M D C same नहीं होगा। माइनर पेपर आप एग्जाम्पल के लिए आपका मेजर पेपर क्या है, हिस्ट्री है, क्या है बच्चों, हिस्ट्री। ये किस क्षेत्र से बिलोंग करेगा, तो ये आपका एस एस टी ग्रुप से बिलोंग करेगा।
आपने क्या किया, मैं लिख दे रहा हूँ, एक एक पॉइंट लिख दे रहा हूँ, ठीक है। आपका major paper history semester one two three four भाई सब जगह सेम रहने वाला है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपने सेमेस्टर वन में देखिए मैं लिख दे रहा हूँ, फर्स्ट सेमेस्टर में आपका I R C क्या था, पॉलिटिकल साइंस, मैं मान के चलता हूँ। आपका सेकेंड सेम में I R C क्या था, चलिए ज्योग्राफी था, हमने यहाँ ज्योग्राफी रख ली, ठीक है। आपने थर्ड सेम में I R C जो रखा था, कुछ बच्चे बोलेंगे सर हमने माइनर पेपर रखा था, भाई रख लो, आपको कोई दिक्कत नहीं। आपने अगर माइनर पेपर, कोई बच्चा बोलेगा सर हमने तो सेम ही रखा हुआ था, भाई आपकी इच्छा, मैंने कहा मना किया भाई नहीं रख सकते, आपकी इच्छा रख लो, इको रख लो, ठीक है। हमने यहाँ तीनों अलग अलग सब्जेक्ट रख दिए, ठीक है। लेकिन यूनिवर्सिटी गाइडलाइन कहता है कि सेकंड वाला फोर्थ में रिपीट होना चाहिए था, ठीक है। तो आप अपने ही डिसिप्लिन से देखिए, ये history, political science, geography, economic, ये सब एक ही डिसिप्लिन से बिलोंग करता है जो कि एस एस टी ग्रुप से आता है, यानी सोशल साइंस के ग्रुप से आएगा हमारे पास बेसिकली। तो आप अपने ही डिसिप्लिन में से कोई एक पेपर रखोगे, लेकिन याद रखिएगा मिलाना मत। मतलब अगर आप चाहते हो कि टू वाला फोर में रिपीट करो तो भाई कोई दिक्कत नहीं, लेकिन टू वाला फोर में आपको वोकेशनल होना चाहिए था, इसलिए ये वाला मत रखिए। आप क्या करिए, पॉलिटिकल साइंस है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, ठीक है। आप इसके अलावा जैसे कोई बच्चा बोलेगा भाई साइकोलॉजी, हाँ भाई साइकोलॉजी रख लो, आपको कोई दिक्कत नहीं है। कौन बना के, जियोलॉजी रख लो, आप जियोलॉजी तो रख ही सकते हो। तो जियोलॉजी का कौन सा सिलेबस पढ़िएगा, याद रखिएगा, अगर नॉर्मल वाला रखते हैं तो क्या पढ़िएगा, वन बी पढ़िएगा। सिर्फ बता रहा हूं, अगर आप वोकेशनल नहीं रखते तो वन बी पढ़िएगा, वोकेशनल रखिएगा तो टू बी पढ़िएगा। बस इस बात को देखिए ध्यान रखिएगा। आप रखना क्या चाहते हैं, अगर वोकेशनल रखिएगा तो टू बी का सिलेबस फॉलो करिएगा, अगर सिर्फ नॉर्मल रखते हैं तो आप वन बी वाला सिलेबस फॉलो करिएगा। अपने ही डिसिप्लिन से, आप अपने ही डिसिप्लिन से कोई भी पेपर रखिए भाई, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। बस याद रखिएगा मेजर माइनर और सेम मत कर दीजिए, ठीक है। बाकी आप रखिए, कोई मुझे दिक्कत नहीं। आपको बच्चा बोलेगा सर हम सेम भी रखना चाहते हैं, चलिए मैंने रखा था पॉलिटिकल साइंस रखा हुआ था, तो भाई हमने यहाँ पर पॉलिटिकल साइंस रखा, लेकिन इसका आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, वन बी वाला सिलेबस पढ़िएगा, बस ये ध्यान रखिएगा। अगर आपके पास, मैं तो बोलूंगा देखिए, अगर चारों पेपर भाई आप अलग रखना चाहते हो तो रख लो भाई, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं थोड़ी कुछ बोलने वाला हूँ। यूनिवर्सिटी ने गलती की है ना, बाईस छब्बीस सेशन का जो सिलेबस था उसमें I R C का जो I R C था, I R C इससे पहले ही माइनर पेपर कर देता तो किसी बच्चे को दिक्कत नहीं आता, लेकिन यूनिवर्सिटी तो भाई हमारा महान है, क्या ही बोला जाए। या फिर आप चाहो तो आप सेकंड सेम का हिसाब से या तो वोकेशनल पेपर रख लो, आपको कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अपने ही डिसिप्लिन में से रखिएगा, उसके अलावा कोई पेपर मत रखिएगा, बस ध्यान रखिएगा। अब आशा करूंगा कि भाई मैंने आपको ध्यानपूर्वक समझाने की कोशिश की है। इसके बाद भी अगर कोई बच्चे समझ नहीं आता तो भाई चार बार वीडियो देख लो, पांच बार देख लो, धीरे धीरे सुनते रहो, आपको आशा करूंगा कि समझ में आ जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करने का भी मत करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।